उत्तर प्रदेश की राजनीति में अपने बुरे दिन झेल रही Bahujan समाज पार्टी अपने मूल एजेंडे पर वापस लौटती दिखाई दे रही है। राजनीति में पैठ बनाने के लिए Bahujan समाज पार्टी के संस्थापक कांशीराम जी द्वारा अपनाए गए फार्मूले को ही लोकसभा चुनाव में हथियार बनाने की Bahujan समाज पार्टी की तैयारी है। इसका परीक्षण पहले निकाय चुनाव में किया जाएगा, इसमें जो भी कमी रहेगी उसे आगे सुधारा जाएगा। कांशीराम जी हमेशा SC, ST, पिछड़े और अति पिछड़ों की बात करते थे। वे जानते थे कि ये वोट बैंक जिधर मुड़ा उसके हाथ में सत्ता आई, इसलिए Mayawati इसे पुराने फार्मूले को एक बार फिर से धार देने में जुट गई है। पार्टी में पिछड़ों को अति पिछड़ों का कद बढ़ाया जा रहा है। राजभर बिरादरी का साथ पाने के लिए प्रदेश अध्यक्ष भीम राजभर को आगे किया जा रहा है। उन्हें पूर्वांचल में लगाते हुए अति पिछड़ों को गोलबंद करने का काम भी किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि और भी पिछड़े नेताओं को पार्टी में आगे बढ़ाया जाएगा। वर्ष 2007 के चुनाव में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने वाली Bahujan समाज पार्टी ने उस समय सर्व समाज का नारा दिया था। इसके आधार पर सभी जातियों को पार्टी में जोड़ा गया, खासकर ब्राह्मणों को सर्वाधिक महत्व दिया गया। वर्ष 2022 के विधानसभा चुनाव में भी इसी सर्व समाज के सहारे जीत का ताना बाना बुना गया। जिलों में जोर शोर से ब्राह्मण सम्मेलनों का आयोजन हुआ, लेकिन परिणाम आया तो मात्र उसे एक सीट पर जीत मिली। Bahujan समाज पार्टी को इसका मलाल है, इसलिए अब फिर से SC, ST-OBC, मुसलमान अर्थात Bahujan संकल्पना के आधार पर आगे बढ़ने की Mayawati की रणनीति है। पार्टी के जनाधार को बढ़ाने तथा दूसरे मिशनरी कार्यों के लिए पार्टी की परंपरा के अनुसार छोटे-छोटे कैडर मीटिंग कराने पर भी ज्यादा जोर देते हुए उन्होंने कहा कि Bahujan समाज पार्टी को बड़े-बड़े पूंजीपतियों व धन्ना सेठों की समर्थक पार्टियों के उनके शह खर्चीले फैशन का अनुसरण कतई नहीं करना है, क्योंकि आजकल जबरदस्त महंगाई, गरीबी व बेरोजगारी आदि के कारण तंगी के हालात में ऐसा करना त्रस्त युवाओं तथा मिडिल क्लास जनता को भी बहुत बुरा लगता है और वे इसे उन्हें मुंह चिढ़ाने जैसा ही मानते हैं।